ग्रीटिंग्स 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 मेरी प्यारी वी फैमिली सारी दुनिया से। मैं आपका अपना चीफ दोस्तों, स्वागत है आप सभी का वेडनेसडे मैसेज में। मैं अभी जस्ट वापस आया अपने घर। ओके, एक बहुत ही अमेजिंग और शानदार छः दिन जो कि हांगकांग में बिताया मैं। ऑल राइट, मुझे क्वालिटी समय बिताने का मौका मिला क्यू आई डायरेक्टर्स के साथ। ऑल राइट, जो नेटवर्क हांगकांग में है, मैं वीसी थापा से ही मिला। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी, ओके, मुझे बहुत सारा समय मिला with one and only Dato Shri Vijay Eswaran के साथ। ओके, और दोस्तों, यू नो, अगर मैं बोलूँ आप सभी को कि हम अभी अक्टूबर में आ चुके हैं। ऑल राइट, हम बहुत करीब आ चुके हैं। आज 11 अक्टूबर है। ऑल राइट, हम अक्टूबर में आ चुके हैं। ओके, नवंबर और दिसंबर, ओके, जो तीन आखिर के महीने बचे हुए हैं ये साल में आप आप सबके लिए, जहाँ पे आपको अपना बार को और हायर रेस करना पड़ेगा, मोमेंटम को और आगे बढ़ाना पड़ेगा, वीकॉन से ज़्यादा प्लान्स करने पड़ेंगे, राइट। जो लास्ट तीन महीने हैं इस साल के, ओके, ये दी मोस्ट इंपॉर्टेंट मंथ्स है आपके बिजनेस के लिए, क्योंकि सारी दुनिया जो है, ओके, जब वो you know close आ रहे हैं नवंबर दिसंबर के, तो उनके अंदर एक मो, एक मोड आ जाता है जो कि धीरे पड़ जाएंगे, राइट। ओके ओके, वो प्रिपेयर करेंगे, सेलिब्रेट करेंगे कि ये साल का एंड है। लेकिन आप सब नेटवर्कर्स हो दोस्तों, आप एंटरप्रेन्योर्स हो, राइट। आपके पास you know वो प्रिविलेज नहीं है, ऑल राइट, क्योंकि जो लास्ट तीन महीने हैं ये साल के, ओके, ये डिसाइड करने वाले हैं जो मोमेंटम होने वाला है 2024 का, राइट। इसीलिए मेरे लिए जो लास्ट तीन महीने हैं इस साल के, मैं अपने आप को पुश करता हूँ, अपने नेटवर्क को पुश करता हूँ बहुत ही बहुत ही हार्ड, राइट, क्योंकि अक्टूबर नवंबर दिसंबर ये डिसाइड करने वाला है कि कैसे जनवरी फरवरी और मार्च होने वाला है नेक्स्ट ईयर का, ऑल राइट। तो जो भी आप प्लान कर रहे हो, ओके, कुछ भी आपके ऑर्गेनाइजेशन में हो रहा हो, ओके, आप रे, रेस करिए मोजो, रेस करिए बार को और हायर, क्रेजी पागल हो जाइए, ओके, ज़्यादा प्रोमोज लॉन्च कीजिए, सबको जगाइए दोस्तों, अपने लीडर्स को साथ में रखिए और जो भी करना पड़े करिए, क्योंकि मेक श्योर करिए कि जो मोमेंटम है लास्ट तीन महीने के आपके साल के, राइट, वो सिंपली अनबिलीवेबल होने चाहिए। ओके, आप रेंगोगे नहीं, आप फिर उड़ोगे 2024 में के लिए, राइट। ओके, ये बेसिक चीज़ है जो आपको करना पड़ेगा। तो बर्बाद मत करिए जो समय, जो तीन महीने हैं आपके हाथ में, जो अभी बचे हैं 2024 में, ऑलराइट। तो दोस्तों ये साल बहुत अनबिलीवेबल था, राइट। अगर आप एकदम नए हो वेडनेसडे मैसेज में तो ओके, अगर आप कुछ समय से हो इस बिज़नेस में, मेरा नाम है पद्मन सेनाथी राजा, मैं आपका अपना चीफ हूँ, मैं आपका अपलाइन हूँ और मैं रिप्रेजेंट करता हूँ जापादास बिस्मार्क एंड दातो श्री विजय ईश्वरन को, दो ग्रेटेस्ट नेटवर्कर्स इस इंडस्ट्री का जो आज तक कभी नहीं देखे हैं कोई। ओके, और हांगकांग के बाद मलेशिया वापस आ चुका हूँ। ओके, मैं कुछ दिन के लिए दुबई भी गया था, राइट। ओके, तो हम सब ट्रैवल कर रहे हैं साथ में, ओके, और कुछ दिनों में, ओके, मैसेज कर रहा था लोगों को, you know बात कर रहा था, बहुत सारे लोग आप आप में से टी ए टी जो मेरे साथ शेयर कर रहे हैं, राइट। तो बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं कि कैसे मैं आया एट बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक को लेके, कैसे मेरे अंदर ख्याल आया। बहुत सारे लोग एट बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक देखते हैं और पहला वीडियो जो मैं फ्रीकिंग बनाया था पहली बार, ओके, ऑलमोस्ट 24 साल पहले, राइट, पहला वर्जन जहाँ पे मैं एक, you know, मैं एक बच्चे की तरह दिख रहा था, एक येलो टाई था मेरे पास, ओके, और एक ग्रीन सूट था, ओके, जो कि मैं उधार लिया था अपने भाई कुना से, राइट। और वो वीडियो एक फंडामेंटल पिलर्स के बारे में था कि आठ पिलर्स जो हैं, I hope कि आप उसको सीरियसली लेते हो, ओके, और अपने ऑर्गेनाइजेशन को बिल्ड करते हो एट बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक, ब्लॉक के अकॉर्डिंग। तो जो एट बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स है वो नॉलेज है जो मैं सीखा था ग्रेट नेटवर्कर्स से, जो मेरे से ज़्यादा बड़े थे, राइट। मैंने उसको अपने से क्रिएट नहीं किया था, मैंने बस उसको ओके पतमन स्टाइल में बताया था बस, ओके, ताकि आप समझो उसे अच्छी तरह से। लेकिन एट बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स जो होता है, राइट, वो कभी बदलेगा नहीं, राइट, सौ साल या फिर दो सौ साल तक के लिए, राइट। और ये वो फंडामेंटल पिलर्स हैं, ओके, जो आपको समझने की ज़रूरत है और उसको गले लगाने की ज़रूरत है और अप्लाई करने की भी ज़रूरत है अपने नेटवर्क में, ओके, हर दिन, ऑलराइट। तो दोस्तों, तो एट बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स को कभी भी फॉर ग्रांटेड मत लीजिएगा। ये बस एक ट्रेनिंग नहीं है, ओके, ये फाउंडेशन होता है जो कि आप सेट करते हो अपना ऑर्गेनाइजेशन को बिल्ड करने के लिए बड़ा और बड़ा हर दिन, ओके। तो एक बिल्डिंग ब्लॉक, ओके, जो मेरे विश्वास में जो मेरा ज़िंदगी बचा लिया, ऐसा बिल्डिंग ब्लॉक जहाँ पे बहुत सारे लोग बात नहीं करते उसके बारे में, ओके, मैं सारा जो सक्सेस का एट्रीब्यूशन है वो इस बिल्डिंग ब्लॉक को दूंगा। मुझे पता है आप सब वही सोच रहे हो कि ब्लॉक नंबर वन है ड्रीम। जी हाँ, the dream सबसे इंपॉर्टेंट है, लेकिन मेरे जो सफ़र में, ओके, मैं इस रियलाइजेशन को आया कि मेरे लिए, ओके, जो मुझे बचाया, ओके, जो मुझे नेटवर्कर बनाया, जो कि आज मैं हूँ, ओके, वो ब्लॉक नंबर सेवन है, राइट। तो उसको बोला जाता है काउंसिल योर अपलाइन, राइट। तो बहुत सारे लोग, ओके, उनको शायद ये समझ में नहीं आया अभी, राइट, लेकिन इवेंचुअली आपको समझने की ज़रूरत है, ओके, क्योंकि you know जो काउंसलिंग योर अपलाइन है, राइट, ये एक फंडामेंटल एस्पेक्ट है आपके सफ़र का। सिंपल लॉजिक है दोस्तों, ओके, आप ऐसे सफ़र में, ऐसे रास्ते पे जा रहे हो, ओके, जो कि you know रात, you know एक रात के समय है, कुछ भी आपको दिख नहीं रहा है, ओके, लाइट्स नहीं है, आपको मालूम नहीं कि आपके आगे क्या आने वाला है, राइट, आपके पास कोई भी फ्रीकिंग आइडिया नहीं है, ओके, क्या वहाँ पे गड्ढा है, क्या पे एक you know पेड़ आ जाएगा, क्या फिर वो रास्ता you know rough है या फिर स्मूथ है या फिर स्लिपरी है, ओके, या फिर सेफ है, आपको कोई भी आइडिया नहीं है, ओके, टोटल एब्सोल्यूट डार्कनेस है, पूरा अंधेरा है। और उसके बाद आप मिलते हो, ओके, जो कि उस रास्ता को हर दिन इस्तेमाल पे लाता है, ऑलराइट, ओके, सुबह, आफ्टरनून, रात में तीन बजे, राइट, वो जाते हैं अप और डाउन, राइट। तो आप क्या करोगे जब आप उस व्यक्ति से मिलोगे, ओके, जब आप अपने सफ़र में आगे बढ़ोगे, आप उस बंदे से पूछोगे कि एडवाइस, आप you know उसके साथ बैठोगे और बोलो बोलो कि उससे पूछोगे कि कि मुझे बताइए कि मैं क्या एक्सपेक्ट करूँगा इस सफ़र में, कौन सा ड्राइव में जल्दी दौड़ूँगा, कहाँ पे धीरे चढ़ूँगा, कहाँ पे you know सोचना की ज़रूरत पड़ेगा, कहाँ पे मेरा फोकस होना चाहिए, कितना स्पीड होना चाहिए मेरा कार का, कब मैं गा, गाड़ी का स्पीड बढ़ा सकता हूँ, कब धीरे करूँगा, राइट। क्योंकि वो जो व्यक्ति है, राइट, उससे सारा एक्सपीरियंस होगा, राइट। उस व्यक्ति के पास you know सारा एक्सपीरियंस होगा, वो उस जर्नी को, सफ़र को हज़ार बार पार कर चुका है जहाँ पे अभी आप सफ़र का शुरुआत करने वाले हो। तो वो व्यक्ति मेरे लिए, ओके, उसे बोला जाता है आपका अपलाइन, राइट। तो मेरा मेरे अपलाइन, ओके, बहुत सारे लोग जानते हैं, वो वन ओनली दातो श्री विजयेश्वरन है। मैं बहुत ही कम लोगों में से आता हूँ इस सारे दुनिया में जो ये बोल सकता है कि मैं डायरेक्ट रेफरल हूँ दातो श्री विजय ईश्वरन के, राइट। मैं उनका फ्रीकिंग डी आर हूँ दोस्तों, राइट। और मैं मैं हमेशा आइडेंटिफाई करता हूँ कि वो मेरा अपलाइन है, वो मेरा वर्किंग अपलाइन है, मेरा अपलाइन है, राइट। और मैं ये समझ में आया, मुझे ये समझ में आया कि मैं एक अच्छा नेटवर्कर बनना चाहता था, ओके, मुझे सक्सेस अचीव करना था, ओके, कोई भी चाहे कुछ भी तरीके से, लेकिन हाँ जल्दी, बहुत जल्दी, राइट। तो मुझे उनसे बात करने का ज़रूरत है और काउंसिल करने का ज़रूरत है जितना ज़्यादा हो सके, राइट। तो मैं उन्हों उनको हंट करता था कभी भी, ओके, एक स्टॉकर की तरह, राइट दोस्तों, ओके, पागलों की तरह। इनिशियली मैं थोड़ा कंफ्यूज था उनके तरीकों से, ओके, रात में मिलते थे हम लोग, ओके, कभी कभी कंफू मूवी देखते थे हम लोग, ओके, वो सारे चीज़। लेकिन जब कुछ दिन के बाद, राइट, मुझे समझ में आया कि एक सीक्रेट है सक्सेस का, ओके, पद्मिन सेनाथिराजा का, राइट, कि वो सीक्रेट यही है कि जितना ज़्यादा हो सकता है समय बिताना है, ओके, जितना इंसानी तौर पर पॉसिबल है वन ओनली दातो श्री विजयेश्वरन के साथ, राइट। और मैंने चूज़ किया उस रास्ते को, मैंने प्रैक्टिस किया basic building block number seven को, ओके, एक पागलों के लेवल की तरह, जब तक आज तक भी, राइट, मैं अब अब तक भी काउंसिल करता हूँ डेली बेसिस में, मैं ट्रैवल करता हूँ जहाँ वो ट्रैवल करते हैं, जब तक दातिन श्री you know allow नहीं करते हैं, <laughs> ओके ओके, अगर दातिन श्री मना भी करते तो भी मैं पहुँच जाता हूँ, ओके। मैं हांगकांग में उनके साथ था, राइट, हर अपॉर्चुनिटी मैंने you know grab किया, क्योंकि वो इंसान है जिसको मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, मैं एस्पायर करता हूँ मैं उनके जैसा बनूँ इंशाल्लाह one day, right, all right. वो वो इंसान है जो कि रिप्रेजेंट करते हैं डेफिनेशन ऑफ सक्सेस का, जिसका मुझे विश्वास है, राइट, ओके। और काउंसलिंग अपने अपलाइन को, चाहे कुछ भी और कुछ भी के लिए, ओके, वही आपका अल्टीमेट सीक्रेट होगा सक्सेस का, ऑल राइट। कभी भी नो पड़िए मत उस ट्रैप में, वो नो घमंड का, जहाँ पे आपको लगता है कि आपको सब कुछ मालूम है, राइट। गूगल कभी भी आपको आंसर नहीं देगा दोस्तों, ओके। सारे एक्सपर्ट मोटिवेशनल स्पीकर्स जो होते हैं, जो एक्सपर्ट नेटवर्कर्स होते हैं, जिसको लगता है, आपको लगता है कि you know आप उनका नाम जानते हो, लेकिन वो नो केयर नहीं करेंगे आप कौन हो, वो आपको गाइड नहीं करेंगे। आप 100 बार 100 वीडियोस देख सकते हो, लेकिन वो आपके अप्लाइंस नहीं होंगे, वो आपके वर्किंग अप्लाई नहीं होंगे, राइट। उनके पास कोई इंटरेस्ट नहीं है आपके सक्सेस के ऊपर, राइट। उनको फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन हो, लेकिन दातो श्री विजयेश्वरन मेरे भाई, राइट, ओके, मैं उनका छोटा भाई हूँ, राइट। वो मेरा ख्याल रखते हैं, वो मुझसे प्यार करते हैं, ओके दोस्तों, ओके।
और उनसे अच्छा कौन हो सकता है जो मुझे गाइड करेंगे, जो ट्रूली you know चाहते हैं कि आप सक्सेसफुल बनते हो बिजनेस में। तो यहाँ पे आता है, बहुत सारे लोग गलती करते हैं। सब मुझे पूछते हैं कि चीफ कैसे मैं खोजूँ उसे एक अच्छे अपलाइन को, राइट। तो ये मतलब नहीं है कि you know आप खोजो, ओके। सबसे पहला ज़रूरी है कि जो भी आपके पास जो अपलाइन है, ओके, अगर आप अपने कप को एम्प्टी करते हो आप बहुत कुछ सीख सकते हो, ओके। अगर आपका अपलाइन एक हफ्ते भी आपसे पहले स्टार्ट किया बिजनेस को, राइट, उनके पास एक हफ्ते का एडिशनल नॉलेज और एक्सपीरियंस होगा जो कि आपसे शेयर कर सकते हैं। तो आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा इस फिलोसफी को, इसे बोला जाता है एम्प्टी योर कप, ओके। और काउंसलिंग और सीकिंग, you know, जो भी क्वेश्चन हो सकता है, कोई स्टूपिड, कोई ऐसे स्टूपिड क्वेश्चन नहीं बोला जाएगा या फिर कोई स्मार्ट क्वेश्चन नहीं बोला जाएगा, बस क्वेश्चन को आंसर दिया जाएगा, राइट। मैं हमेशा दातो श्री विजय ईश्वरन के पास रिडिकुलस क्वेश्चन पूछता था और वो अपने दातो श्री विजय ईश्वरन स्टाइल में आंसर देते थे, ओके। वो मुझे क्वेश्चन पूछते थे वापस, ओके, लेकिन वो बहुत सारा चीज़ कंट्रीब्यूट किया मेरे सफ़र में, राइट। तो बहुत सारे लोग मुझे लिखें, ओके, कि मेरा अपलाइन यूजलेस है, ओके, मेरा अपलाइन को ख्याल नहीं रहता मेरे, मेरे ऊपर। दोस्तों, ओके, हर, हर, हर व्यक्ति जो आपके ऊपर है, आपका अपलाइन, राइट, और अल्टीमेटली आप आते हो मेरे पास, मैं, राइट, उसके बाद जापा और उसके बाद अल्टीमेटली तातो श्री विजय ईश्वरन, राइट। तो अगर आपके पास जो अपलाइन है जो कि you know आपको, आप कन्विंस्ड हो आपके डाउट के बगैर कि मत ईगो के लिए नहीं, बस जेन्युइनली आप कन्विंस्ड हो कि ये जो व्यक्ति है वो आपका ख्याल नहीं रखता है, कोई इंटरेस्ट नहीं है आपको बिल्ड करने के लिए उसको, वो स्विच ऑफ है, तो आगे बढ़िए, ऊपर जाइए और ऊपर जाइए, ओके, ऊपर जाते रहिए, ऊपर जाते रहिए और ऊपर जाते रहिए, जब तक आप ऐसा आपको कोई अपलाइन ना मिले जो आपका बहुत ख्याल रखे, राइट, जो आपको you know एक हफ्ते में दस मिनट भी दे या फिर दस घंटा एक दिन में दे, कोई मैटर नहीं करता है, लेकिन खोजिए और काउंसिल करिए, सवाल करिए और क्लैरिटी लीजिए और सब जवाब खोजिए। मेरा वेडनेसडे मैसेज you know एक तरीका है आपका अपलाइन बनने का, राइट। मेरा इंस्टा लाइव हर संडे का कि मैं हूँ आपका अपलाइन, राइट, ओके, और, और, और बस अपना कप को एम्प्टी करिए, राइट, लेकिन काउंसिल करिए अपने अपलाइन को, राइट। तो इसका कारण बहुत सिंपल है, राइट, जो मुझे रियलाइज़ हुआ कि जब आप बिजनेस में या फिर जब अपने लाइफ में जब आगे बढ़ते हो, आपके, आपके, आपके पेरेंट्स आपके अपलाइन थे, वो सब चीज़ आपको सिखाए, वो आपके पहले टीचर्स थे, वो पहले गुरुज थे आपके, ओके, ओके, सबसे you know simple चीज़ जो कि आप you know दांत जब घिसते थे, राइट, या फिर आप चलते थे, जो कि वो आप जब आप A B C you know सिखाया गया था, वन, वन प्लस वन सिखाया गया था, वो आपके सबसे फर्स्ट अपलाइन थे, ओके। उसके बाद आप स्कूल में गए, वो पहले टीचर्स थे, उसके बाद you know जब आप स्कूल गए तो फिर अलग टीचर्स आए, फिर अलग गुरुज आए, राइट, ओके। उसके बाद जब आप स्पोर्ट्स सीखे तो कोई कोच आए, ओके, क्रिकेट या फिर सॉकर या फिर बैडमिंटन या फिर टेनिस या फिर स्विमिंग या फिर जो कुछ भी, राइट। उसके बाद आप यूनिवर्सिटी पहुंचे जहाँ पे प्रोफेसर्स मिले जो आपको गाइड किए उनके कूल स्टाइल में और आपको विजडम और ज्ञान दिया ज़िंदगी का। जब आप ग्रेजुएट किए, जब आप काम करना चालू किए, 99% जो के जो बॉसेस होते हैं वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप कौन हो, वो ख्याल नहीं रखते हैं आपका, वो बस एक आप एक वर्कर हो ओके कंपनी के, तो क्या जितना ज़्यादा आप काम करोगे उनका फ़ायदा है ताकि उनको प्रॉफिट मिले, राइट। तो क्या होता है, आप you know आप एक स्टेज पे पहुंच जाते हो, ओके, ग्रेजुएशन करने के बाद जब आप काम करते हो, आप में वो काबिलियत चली जाती है जहाँ पे आप, आपके पास ऐसा कोई इंसान नहीं रहता है जो आपका ज़्यादा ख्याल रखे, जो आपको गाइड करे, जो आपको करेक्ट करे, जो आपको पुश करे, ऑलराइट, ओके, जो आपको you know comfort दे जब आपका टफेस्ट टाइम चल रहा हो, ओके। और जब आप क्यूनेट पे साइन अप होते हो, राइट, और एक ही तरीका है नेटवर्क मार्केटिंग में जब काम होगा आपका, जब आप गले लगाओगे उस फैक्ट को कि आपका जो सफ़र है सक्सेस का, उसमें रिक्वायरमेंट है कि आपका एक अपलाइन का ज़रूरत है जिसको आप रेस्पेक्ट करो, ऐसा अपलाइन जिसका आप बात सुनो, ऐसा अपलाइन ओके जिसका आपका ईगो you know जिसका आप थोड़ा सा डरो आप उससे, राइट, ओके, आपका अपलाइन के पास नॉलेज, विजडम, सक्सेस हो, आपसे आज से वो शेयर कर सके, ऐसा अपलाइन जहाँ पे आप एब्सोल्यूट ट्रेसपास दो, ओके, जब तक you know वो अपलाइन वो ट्रेसपास को मेंटेन करता है या फिर वो रेस्पेक्ट वो you know maintain करता है जो कि वो अर्न किया है, तो आप बहुत ब्लेस्ड और बहुत लकी हो। जैसे मुझे दातो श्री विजेश्वरन मिले 25 सालों के लिए, राइट, वो मेरे अपलाइन हैं, वो मेरे वर्किंग अपलाइन है, मेरे मेंटर है, मेरे टीचर हैं, मेरे गुरु हैं, ऑलराइट, ओके, मेरा, मेरे बड़े भैया हैं, राइट, और वो कभी भी गिवन अप नहीं किए मेरे ऊपर, राइट, और इसीलिए मैं यहाँ पे हूँ, ओके। तो कभी भी ओके अपने अपलाइन को फॉर ग्रांटेड मत दीजिए, ओके। इस वेडनेसडे मैसेज के बाद एक मैसेज सेंड कीजिए अपने अपलाइन को ग्रेटिट्यूड का, अपने वर्किंग अपलाइन को thank you message. वो इंसान जो आपको हेल्प किए पहले कुछ प्रेजेंटेशन दिखाने के लिए, वो व्यक्ति को जो you know वो दिखाए कि क्यूनेट क्या है, वो एट बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक आपको दिखाए, वो उसको आपको इंट्रोड्यूस किए the we और the world of network marketing को या फिर एंटरप्रेन्योरशिप को, वो व्यक्ति जो आपको हेल्प किए, मदद किए आपके चैलेंजिंग टाइम्स के लिए और वो क्राइसिस को कैसे ओवरकम किए आपके मार्केट में, ओके। तो you know अगर मैं बोलूँ आप सबसे कि वो व्यक्ति, वो अपलाइन, वो सारे बुल शुगर जो आप you know Google में आपको आप देखे, राइट, वो सारे चीज़ का आंसर दिए, ओके, तो आपको अपलाइन चाहिए। तो दोस्तों आपको ये खोजना पड़ेगा वैसे अपलाइन को, राइट, आपको इतना हम्बल करना पड़ेगा और उस अपलाइन के पास जाना पड़ेगा और काउंसिल करना पड़ेगा, ओके, आपको बैठना पड़ेगा एक you know एक स्टूडेंट की तरह एम्प्टी कप करके, तभी आप सीख पाओगे, ओके, तभी आप सीख पाओगे दोस्तों, ऑलराइट। तो कभी भी ऐसा मत सोचो कि आपको कोई अपलाइन की ज़रूरत नहीं है, राइट, आपको हमेशा एक अपलाइन की ज़रूरत पड़ती है, राइट। क्या आप सक्सीड कर सकते हो अपने बस अपने बदौलत? हाँ, ओके, लेकिन क्यों आप चाहते हो ऐसा जब आप सक्सेसफुल हो सकते हो, ओके, जब आपको गाइडेंस मिलेगा, मेंटरशिप मिलेगा, प्यार मिलेगा, केयर मिलेगा, वो ताकत मिलेगा, ऑलराइट, कि जो अपलाइन आपको प्रोवाइड कर सकता है, राइट। ओके, अगर मैं 25 साल को वापस देखूं अपने, अपने सफ़र को, आज मैं यहाँ बैठा हूँ आपके अपलाइन के तौर पे, ओके, मैं बहुत ग्रेटफुल हूँ जापा और दातो श्री विजेश्वरन को। मुझे नहीं लगता है कि मैं यहाँ इतने दूर इतना बड़ा ओके कर सकता उनके बगैर। मुझे लगता है कि मैं इतना खुश होता इस 25 सालों में, ओके अगर मैं वो मुझे गाइड नहीं करते, मुझे you know हथौड़ा नहीं मारते, मुझे पुश नहीं करते, मेरा कोच ए बने वो, मेरा कोच बी बने, कोच सी भी बने। ऑल राइट दोस्तों, राइट, तो मेक श्योर करिए कि आप प्रैक्टिस करिए basic building block number seven को। ओके, सब बात करते हैं सपने के बारे में, commitment, okay, list, follow through, presentation. Alright दोस्तों, कभी कोई बात नहीं करता है okay basic building block number seven के बारे में। ऑलराइट, ओके, तो ये है, ये है counselling your upline. Okay okay, खोजिए वो अपलाइन। ओके ओके, उन, उसके पास जाइए, इसको आप रिस्पेक्ट कर सकते हो कि आप उसको बोल सकते हो कि please be my upline, please मुझे गाइड कीजिए, पुश करिए, उनको ट्रेस पास दीजिए, उनको इजाज़त दीजिए। ओके, उनको खोजिए, वेट कीजिए, अगर तीन घंटा भी आप वेट करना पड़े। ओके, अपने ईगो को साइड करिए। ओके, आप दस घंटा भी वेट कर सकते हो अगर आप ईगो को साइड करो। मैं हज़ार घंटे वेट किया हूँ बस पंद्रह मिनट मिलने के लिए दातो ईश्वरन को का बात सुनने के लिए। बस you know मैं किसी और से अगर बात करते तो भी खड़ा होकर सुनता था, क्योंकि वो मुझे इंस्पायर करता था, ओके, मुझे एम्पावर करता था कि जो मैं आज हूँ। ऑलराइट दोस्तों, तो ultimately okay basic building block number seven, okay, counsel करिए अपने अपलाइन को, खोजिए वो अपलाइन, ऐसा वो अपलाइन हो जो कि अनबिलीवेबल हो, वो इवेंचुअली आपका मेंटर बनेगा। वो, वो अपलाइन जो कि वॉक्स द टॉक करे, उसका इंटीग्रिटी हो, उसका वैल्यू सिस्टम हो, ओके, जो कंसिस्टेंट ओके काम करे, और वो आपका जो कि आप रिस्पेक्ट दो उसे, वो आपका मेंटर बनेगा। जैसे दातो श्रीश्वरन मेरे मेंटर हैं, ओके, सिर्फ नेटवर्क मार्केटिंग में नहीं, बस सफ़र में नहीं, ओके, क्यूनेट में, लेकिन मेरे ज़िंदगी के सफ़र में अगर आप लकी हैं तो आपको ऐसा वो अपलाइन मिलेगा जो आपके मेंटर बनेंगे, तो आप बहुत ही ब्लेस्ड हो। ओके, जितना मैं बोल सकता हूँ दोस्तों, राइट। तो काउंसिल करिए अपने अपलाइन को, ऑलराइट, क्योंकि आप इस सफ़र में हो, ओके, रात में, और आपको कुछ मालूम नहीं है उस रास्ते के बारे में, तो बस शटअप करिए और बस उस व्यक्ति का सुनिए जो उस रास्ते पर चल चुका है हज़ार बार। ओके ओके, दातो शिवेश्वरन कुछ दिन पहले मुझे ये शेयर किए, स्मार्ट व्यक्ति वो होता है जो अपने गलती से सीखता है, राइट। एक ज़्यादा समझदार व्यक्ति वो होता है, ओके, जो वो किसी और की गलती से सीखता है। ऑलराइट दोस्तों, और वो है वैल्यू है अपलाइन का, राइट। क्या मेरी बात समझ रहे हो दोस्तों? लव यू गाइज, आपको मिलता हूँ संडे को इंस्टाग्राम लाइव में।